नमस्कार, ये पीबीएनएस की हिंदी सेवा है और आप सुन रहे हैं टुडे एन आई ऑन। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू मध्य प्रदेश के इंदौर में 17वें प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन के समापन सत्र की शोभा बढ़ाएंगी और प्रवासी भारतीय सम्मान पुरस्कार प्रदान करेंगी। प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन के इतर गुयाना के राष्ट्रपति डॉक्टर मोहम्मद इरफान अली, सूरीनामा के राष्ट्रपति चन्द्रिका प्रसाद संतोखी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से मुलाकात करेंगे। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह नई दिल्ली के लाल किले में जय हिंद-द न्यू लाइट एंड साउंड शो का उद्घाटन करेंगे। केंद्रीय युवा मामले और खेल मंत्री अनुराग ठाकुर नई दिल्ली स्थित सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय की 5वीं मंजिल के कॉन्फ्रेंस हॉल में सुबह दस बजकर पैंतालीस मिनट पर आगामी राष्ट्रीय युवा महोत्सव पर मीडिया को जानकारी देंगे। वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के तहत उद्योग और आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग यानी DPIIT भारतीय स्टार्टअप पारिस्थितिकी तंत्र के साथ-साथ राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस मनाने के लिए 10 से 16 जनवरी तक स्टार्टअप इंडिया इनोवेशन वीक आयोजित करेगा। भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा विभिन्न मुद्दों पर चर्चा के लिए नई दिल्ली में पार्टी महासचिवों की बैठक की अध्यक्षता करेंगे। कांग्रेस नेता राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा आज पंजाब में प्रवेश करेगी और 8 दिनों तक राज्य में रहेगी। संगठनात्मक मामलों और आगामी चुनावी तैयारियों पर चर्चा करने के लिए नागपुर में महाराष्ट्र कांग्रेस की विस्तारित कार्य समिति की आज बैठक होगी। आदिवासी निकायों ने झारखंड के गिरिडीह जिले में पारसनाथ पहाड़ियों को जैन समुदायों के चंगुल से मुक्त कराने के लिए मेगा विरोध की चेतावनी दी है। सर्वोच्च न्यायालय गुजरात कैडर के बर्खास्त आईपीएस अधिकारी संजीव भट्ट द्वारा गुजरात उच्च न्यायालय में दायर अपील में अतिरिक्त सबूत लाने की मांग वाली याचिका पर सुनवाई करेगा। सर्वोच्च न्यायालय असम से संबंधित नागरिक अधिनियम की धारा छह ए के खिलाफ याचिका पर सुनवाई करेगा। National company law appellate tribunal CCI के आदेश को चुनौती देने वाली माइक्रोमैक्स की अपील पर सुनवाई करेगा। Institute of chartered accountant of India नवंबर 2022 सत्र के लिए सीए इंटर और अंतिम कार्यक्रम के परिणाम घोषित करेगा। नेपाल के नवनियुक्त प्रधानमंत्री पुष्प कमल दहल प्रचंड काठमांडू में संसद में विश्वास मत हासिल करेंगे। आर्थिक तंगी के बीच पाकिस्तान के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ संयुक्त अरब अमीरात की यात्रा पर रहेंगे।
इस्लामी सहयोग संगठन यानी ओआईसी जिद्दाह में अपनी कार्यकारी समिति की असाधारण बैठक आयोजित करेगा ताकि यरूशलेम में अल-अक्सा मस्जिद में इजरायली उल्लंघनों को संबोधित किया जा सके। खेलो इंडिया सीनियर महिला राष्ट्रीय खो खो लीग 10 जनवरी से 13 जनवरी तक पंजाब स्थित चंडीगढ़ विश्वविद्यालय में होगी। भारत और श्रीलंका के बीच पहला वनडे मैच गुवाहाटी में दोपहर एक बजकर तीस मिनट पर शुरू होगा। और आज है विश्व हिंदी दिवस। देश और दुनिया की सभी बड़ी खबरों के लिए जुड़िए prasar bharati न्यूज सर्विस से। धन्यवाद।